Hello Everyone, कैसे हैं आप सक? आज देखे मैं आपके लिए स्फिर से ये बहुत प्यारा, बहुत सुन्दर, बहुत ब्यूटिफुल डिजाइन लेकि आई हूँ और ये देखे कितना सुन्दर लग रहा है, ब्यूटिफुल बोर्डर के साथ ये ब्यूटिफुल डिजाइन देखे कितना प्यारा लग रहा है मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर ऐसे हैं जो हमें बोलते हैं कि मैं हमें बीना जाली वाला कोई पैटरन बनाई है और बहुत असान होना चाहिए वो, क्योंकि हम बीगनर हैं तो ये बहुत असान, बहुत इजी डिजाइन है देखने में देखे जितना सुन्दर लग रहा है बनाने में ये उतना ही असान है सीजी तरफ से इस तरह से और उल्टी तरफ से ऐसे बनता है और मेरे कई सब्सक्राइबर ने मुझे बोला था कि मैं जैंस स्वेटर के लिए कोई डिजाइन बताईए तो ये जैंस के स्वेटर में या फुल कार्डिगन में भी बनाऊगे ना इसे ये बहुत सुन्दर और बहुत प्यारा बन कर आएगा अगर आप वाइस का स्वेटर बनाना चाते हो चाहे बच्चा है चाहे बड़ा है टेनेजर है हर एक पर ये बहुत अच्छा लगेगा बना हुआ और लेडिस के लिए जैंस स्वेटर में डिजाइन तो सेम हमने ऐसे ही डालना है लेकिन नीचे बोर्डर कोई ओर चेंज कर लेना है ठीक है क्योंकि ये वाला बोर्डर तो लेडिस के काडिगन, जैकेट, कूर्ती, आपश्रग बगारा बना रहे हो जो भी लेडिस के लिए ये अच्छा लगेगा तो आपने ये देख लेना है तो इसे बनाने के लिए जो हमने फंदे लेने है वो फंदे हमें चाहिए 16-16 के मल्टिपल से जैसे ये इतना डिजैन यहां तक 16 फंदों में ये 16 फंदे, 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 16 फंदे करते जाना है फंदे लिये हैं मैने नीडर पर है और 34 फंदे लेने के बाद इस waust row सीधी तरफ से देखिए कैसे बनेगी हो फिर ऑने उतार लिया फिर अपनी तरफ लेंगे ठीक है थागा अपनी तरफ करने के बाद यह एक यह दो दो ह कु靭이rir द उल्टे पहले हम चार फंदों पर डिजाइन डालेंगे तो देखे कैसे करेंगे अब फर्स्ट फंदे को छोड़ने के बाद सेकिड फंदे में पहले हम ऐसे इसलाई को डालेंगे थोड़ा सी सीधा बनाया उसके बाद अब फर्स्ट फंदे को भी सीधा बना देंगे इसे भी सीधा ठीक है तो ये पीछे वाला फंदा आगे आ गया और आगे वाला फंदा पीछे आ गया अब इसी तरह से हमने यहां पर करना है यह वाला फंदा हम यहां लेकिया आएंगे इस फंदे को हमने आगे ले लेंगे इस तरह से अब इसी डिजाइन को हमने इसी डिजाइन को पूरी रो में दुबर आते जाना है तो देखिए फिर से हमने कैसे करना है ये चार फंदे हैं हमारे फर्स्ट फंदे को छोड़ देंगे सेकंड फंदे में देखिए इसे सेकंड फंदे को थोड़ा सा लूज कर लेंगे इसे पहले हम सीधा बना देंगे इस तरह से फिर फर्स्ट फंदे को सीधा बनाएंगे ऐसे निकाल दिया दोनों को अब पीछे से से किंड फंदे में पहले सलाई को डाला पहले इसे सीधा बना लिया फिर फर्स्ट फंदे को भी सीधा बना दिया ठीक है ये दो बा स्लाई डाली सीधा बनाया फिर आगे वाले फंदे को भी सीधा बना देंगे ठीक है यह ऐसे बन गया अब फिर से इस फंदे को यहां इसे यहां लेकियाना है तो पीछे से सेकेंड फंदे में स्लाई डालेंगे पहले इसे सीधा बना देंगे अब फरस्ट फंदे को भी सीधा बना देंगे इस तरह से, ये 1, 2, 3 बार हमने दिजाइन डा ले ये 12 फंदों का दिजाइन हमारा कम्पलीट हो गया, अब धागा अपनी तरफ करेंगे, ये 2 फंदे उल्टे, तो ये टोटल हमारे 16 फंदे हो गए पहले हमने 2 फंदे उल्टे बनाए फिर 4 फंदों पर डिजाइन डाला फिर से 4 फंदों पर फिर से 2 फंदे उल्टे यह टोटल हमारे 16 फंदे हो गए इनी 16 फंदों को रपीट करेंगे तो 2 फंदे फिर से उल्टे यह बीच में हमारे 4-4 फंदे उल्टे आएंगे starting में 2 फंदे last में 2 फंदे बीच में 4 फंदे उल्टे हो गए ठीक है 4 फंदे उल्टे बनाने के बाद फिर से वो ही 4,4 फंदों की जो डब्बी बन रही है न हमारी वो बनाएंगे तो second फंदे को थोड़ा से लूज किया इसे पहले सीधा बना लिया अब आगे वाले फंदे को भी सीधा बना देंगे, निकाल दिया अब पीछे से पहले second फंदे को सीधा बनाएंगे, फिर आगे से first फंदे को सीधा बना देंगे, निकाला अब फिर से यहाँ पर 4 फंदों का डिजैन डालना है तो second फंदे को पहले ऐसे सीधा बना दिया फिर आगे वाले फंदे को first फंदे को भी सीधा बना देंगे अब इन दो फंदों में भी ऐसे ही पहले पीछे वाले फंदे को सीधा बनाएंगे फिर आगे वाले फंदे को सीधा बना देंगे और फिर से ये चार फंदे हैं हमारे फिर से वैसे ही सेम सेकेंड फंदे को थोड़ा सा लूज किया पहले इस फंदे को सीधा बना दिया फिर आगे वाले फंदे को सीधा बनाया निकाल दिया अब फिर से second फंदे में slide डाली इसे सीधा बना लिया फिर first फंदे को सीधा बना दिया ठीक है निकाल दिया ये टीन design हमने दुबारा से बना लिये अब धागा अपनी तरफ ये दो फंदे उल्टे और ये last का फंदा हम जिसे सीधा बना देंगे यहां पर मैंने आपको दो design बना कर दिखा दिये एक दो अब उल्टी तरफ से ये पूरी रो उल्टी जाएगे उल्टी तरफ से हमारा कोई भी design नहीं डलेगा इस first फंदे को उतारते हुए ये सारी रो में ऐसे ही उल्टी उल्टी बना लूँगे इस तरह से अब सीधी तरफ से ये देखिए हमारी थर्ड रो है इस first फंदे को उतारने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे अब ये दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे ठीक है फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे अब फिर से हमने इन चार फंदों पर ही design डालना है पहले देखिए हम हमने ऐसे डबी को खोला था अब इसी डबी को हमने बंद करना है तो कैसे करेंगे देखिए पहले हमने आगे से इस फंदे को पहले बनाया था फिर इसे बनाया था लेकिन अब पीछे से इस फंदे को देखिए second फंदे में पीछे से slide डाली पहले पीछे वाले फंदे को बना देंगे इस तरह से ठीक है देखें यह डबी हमारे बंद होगी अब यहां पर भी ऐसे ही गन्ना है यह आगे वाले फंदे को बाद में इसे बनाना है अब इस सेकंड फंदे में पहले सलाई को डाला इसे सीधा बना दिया फिर आगे वाले फंदे को भी सीधा बनाएंगे इस तरह से देखे ये ऐसे मारी डबी बंद होगी अब इसी डिजाइन को पूरी हमने सलाई में रिपीड करते जाना है तो करना कैसे है देखे इस फर्स्ट फंदे में छोड़ देंगे सेकंड फंदे में पीछे से सलाई डालेंगे और इसे पहले सीधा बना देंगे फिर इस सीधा बनाएंगे निकाल दिया अब आगे से हमने इस सेकंड फंदे को थोड़ा सा लूज कर लिया इसे पहले सीधा बना दिया फिर इस फर्स्ट फंदे को भी सीधा बना देंगे दोनों को निकाल दिया फिर से पीछे से सेकंड फंदे में सलाई डाली इसे सीधा बनाया अ अब आगे वाले फंदे को भी सीधा बना देंगे ठीक है निकाल दिया फिर इस सेकेंड फंदे को भी ऐसे ही सीधा बनाया आगे से इस फर्स्ट फंदे को भी सीधा बना देंगे दोनों को निकाल दिया इस तरह से यह तीन डिजाइन हमारे कंप्लीट होगे अब धागा अपन बना देंगे फिर आगे से फर्स्ट फंदे को सीधा निकाल दिया अब सेकंड फंदे को थोड़ा सा लूस करेंगे इसे सीधा बना देंगे फिर इस फर्स्ट फंदे को भी सीधा ऐसे निकाल दिया ठीक है फिर से सेकंड फंदे को पहले सीधा बनाया फिर फर्स्ट फंदे को स सीधा बना देंगे इस तरह से यह दो डिजैन होगे तीसरा डिजैन भी ऐसे ही बनाएंगे सेकंड फंदे को पहले सीधा बना लेंगे फिर आगे से इस फर्स्ट बंदे को सीधा बनाएंगे निकाल देंगे फिर इसे थोड़ा से लूज करेंगे पहले इसे सीधा बनाया फिर आगे वाले फंदे को भी सीधा बना देंगे, ये तीन डिजाइर हमारे बन गें, सोरी, स्लाइब निकल गें, फिर लास्ट में बस हमारे ये दो फंदे उल्टे, धागा अपनी तरफ करते हुए, ये दो फंदे हम उल्टे बना देंगे, और ये एक फंदा सीधा, अब उल्टी तरफ से पूरी रो उल्टी बना लेंगे, बस उल्टी रो बनाने के बाद ये 4 सलाइओं का डिजाइन है, हमारे देखें, 4 सलाइओं कम्प्लीट होगी, इनी 4 सलाइओं को हमने दुबारा दुबारा रिपीट करते जाना है, जो मैंने आपको बनाईए, बताईए ना, देखें, एक बार डबी खुलती है, एक बार बंद होती है, तो आगे-ागे बनाते जाओगे आप ये देखें, ऐसा ब्यूटीफुल डिजाइन बनकर आपका रेडी हो जाएगा, बहुत प्यारा बहुत सुन्दर डिजाइन है, जुरू ट कर दीजिए, कमेंट भी जुरूर कीजिएगा, आपके अच्छे-चे कमेंट का मुझे हमेशा इंतजार रहता है, आपके बहुत सारे कमेंट आते हैं, और मैं उन्हें लाइक भी करती हूँ, कई वर ऐसे हो जाता है, कि मैं जवाब नहीं दे पाती हूँ, लेकिन हर एक कमें कमेंट मैं जुरूर देखती हूँ, और थमजब उन्हें जुरूर देती हूँ, हाट भी भेजती हूँ न मैं आपको जुरूर भेजती हूँ, तो फिर मिलूंगी आपको नेक्स्ट फीडियो में, बाबाई